नमस्कार, नक्षत्र दुनिया चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम केतु से संबंधित कुछ सूत्रों पर विचार करेंगे। केतु क्या है, किन चीज़ों का कारक है, केतु कब अच्छा प्रभाव देता है, कब बुरा प्रभाव देता है, इसे समझने का प्रयास करेंगे। इसके अलावा केतु से संबंधित कुछ आधारभूत जानकारियों को भी प्राप्त करेंगे और अंत में उपायों पर भी विचार करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। आइए शुरू करते हैं। आइए केतु के सूत्रों को समझने के पहले हम कुछ आधारभूत जानकारियों को जान लें। मित्रों, राहु और केतु का कोई भी भौतिक स्वरूप नहीं है, ये केवल छाया ग्रह है, ठीक है। और केतु आपका मिथुन राशि में नीच का होता है, यानी कहीं पर तीन नंबर का राशि का अंक लिखा हो तो समझ लीजिए नीच का है, और यदि कहीं पर नौ नंबर का राशि का अंक लिखा मिले तो समझ लीजिए कि केतु आपका उच्च का है, यानी नौ नंबर का राशि का अंक लिखा मिले कहीं पर भी और केतु लिखा हो तो समझ लीजिए कि केतु अपनी उच्च राशि में बैठा हुआ है। अब ज्योतिषियों के मत मतांतर के अनुसार या ज्योतिष ग्रंथों में दी गई बातों के आधार पर कई बार इसे यदि वृश्चिक राशि यानी आठ नंबर का राशि का अंक लिखा है और वहां पर केतु बैठा है तो यहाँ पर भी केतु को उच्च का मान लिया गया है, ठीक है। मोटे तौर पर हम मान लेते हैं कि वृश्चिक राशि और धनु राशि में केतु उच्च का होता है। और इसके अलावा यदि कहीं पर दो नंबर का राशि का अंक लिखा मिले आपको और इसके अलावा तीन नंबर का राशि का अंक लिखा मिले, यानी वृषभ राशि और मिथुन राशि, इनमें केतु जो है आपका नीच का माना गया है, यानी बुरे प्रभाव यहाँ पर केतु देता है। दिशा की बात करें तो व्याप्य कोण होता है इसके लिए, और जड़ की बात करें तो अश्वगंधा की जड़ प्रयोग में लाई जा सकती है इसके उपचार के लिए। इसके अलावा रंग की बात करें तो भूरा कलर का रंग होता है। रत्न की बात करें तो लहसुनिया। तत्व की बात करें तो केतु एक अग्नि तत्वी ग्रह है, ठीक है, यानी अग्नि तत्वी राशियों में जब कभी भी केतु बैठता है तो वहां पर अच्छे प्रभाव देने लगता है। आइए आज के सूत्र पर विचार करते हैं। मित्रों, यदि किसी भी भाव में केतु बैठा है और वहां पर जो राशि का अंक लिखा है उसका राशिपति भी वहीं पर बैठा है तो केतु उसके प्रभाव को कई गुना बढ़ा देता है। हालांकि ये प्रभाव अच्छा अथवा बुरा हो सकता है। आइए उदाहरण के माध्यम से इस बात को सरल तरीके से समझने का प्रयास करते हैं। मान लीजिए कि नब्बे भाव में नौ नंबर का राशि का अंक लिखा है, ठीक है, और गुरु भी बैठा हुआ है और साथ साथ आपका केतु भी बैठ जाए, तब क्या होगा? तो देखिए, पहली बात तो नौ नंबर में यानी धनु राशि है और धनु राशि में केतु उच्च का माना गया है और यहाँ पर गुरु भी बैठ गया। अब ये गुरु के बल को कई गुना बढ़ा देगा। मान लीजिए केतु यदि कुंडली के लग्न भाव में ही बैठ जाए तो ध्यान रखें व्यक्ति फिर अस्थिर होगा, ऐसा व्यक्ति सही निर्णय नहीं ले पाता है। यदि केंद्र में ही केतु बैठा हो लेकिन राशि का अंक यदि आठ लिखा है यानी वृश्चिक राशि है तो फिर ये केतु शुभ प्रभाव देने वाला माना गया है। किसी भी भाव में यदि मान लीजिए केतु बैठा है लेकिन केंद्र के घर हो विशेष रूप से या फिर त्रिकोण भाव हो, तो वहां पर यदि मान लीजिए गुरु बैठा है और वहां पर यदि केतु बैठ जाए तो गुरु और केतु की युति अच्छी युति मानी गई है और सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलते हैं।
आइए अब अगली बात पर विचार करते हैं। मित्रों ध्यान रखें, कहीं पर यदि केतु बैठा हो और उसके साथ साथ मंगल भी, तो ये अंगारक योग बनेगा। ठीक है, कहीं पर यदि मान लीजिए केतु बैठा है, केतु के साथ यदि मंगल भी बैठ जाए, हालाँकि दसम भाव में मंगल का बैठना मंगल को दिग्बली बनाता है, व्यक्ति साहसी होगा, पराक्रमी होगा, पराक्रम के बल पर अपने भाग्य का निर्माण करेगा, परंतु केतु भी साथ बैठ गया। अब देखिए मंगल एक अग्नितत्वी ग्रह है और केतु भी एक अग्नितत्वी ग्रह है। अब दोनों जब अग्नितत्वी ग्रह आपस में मिलेंगे तो केतु का जो प्रभाव, सॉरी मंगल का जो प्रभाव है वो कई गुना बढ़ जाएगा। अब मान लीजिए कि मंगल यदि शुभ है आपकी कुंडली के अंदर, स्वराशि का, उच्च राशि का या मित्र राशि का होकर मंगल बैठा है और केतु बैठ जाए, तो केतु उसमें, उसके बल में सकारात्मक वृद्धि करेगा। मान लीजिए कि मंगल किसी भी भाव में बैठा है और किसी कारणवश केतु निगेटिव, सॉरी मंगल निगेटिव हो रहा है, इसके नकारात्मक प्रभाव मिल रहे हैं और केतु साथ में अब बैठ गया, तो केतु उसके नकारात्मक प्रभाव को बढ़ाएगा, ना कि सकारात्मक प्रभाव को। अब ये कैसे तय करेंगे आपकी मंगल शुभ है अथवा अशुभ? तो इसके लिए पूर्व के वीडियो में कई बार चर्चाएँ की जा चुकी हैं। आप देखें मंगल स्वराशि का, मित्र राशि का, उच्च राशि का है और शुभ भावों में यानी केंद्र के घर में, त्रिकोण के घर में बैठा है, तो समझ लीजिए मंगल शुभ है और लग्न का मित्र होकर, तो मंगल शुभ है और शुभ परिणाम देगा जब भी केतु और मंगल साथ बैठेंगे। लेकिन यदि मंगल मान लीजिए छः आठ बारह में बैठ गया, नीच राशि में बैठ गया और वहाँ पर यदि केतु बैठ जाए, तो फिर यहाँ पर केतु उसके नकारात्मक प्रभाव को भी बढ़ा सकता है। केतु यदि कुंडली के बारहवें भाव में जाकर बैठ जाए तो बारहवें भाव में केतु अच्छे परिणाम देने वाला माना गया है। इसके अलावा कुंडली के तीसरे भाव, कुंडली के छठवें भाव, कुंडली के आठवें भाव और कुंडली के बारहवें भाव, इन भावों में केतु अच्छे प्रभाव देता है। फिर भी आपको ये अवश्य देखना है कि केतु आपका या तो उच्च राशि का हो या फिर जिस भी ग्रह के साथ बैठा है वह स्वराशि का हो, तो केतु अच्छे प्रभाव देगा। यदि तीन छः आठ बारह भाव में केतु बैठा हुआ है, लेकिन यदि नीच राशि के साथ बैठा हुआ है या किसी अशुभ ग्रह के साथ बैठा हुआ है, तो फिर इसके नेगेटिव प्रभाव देखने को मिलते हैं, ना कि सकारात्मक। ठीक है, लेकिन शुभ ग्रह के साथ मान लीजिए यदि तीन छः आठ बारह में यदि केतु बैठ जाता है तो प्रभाव इसके अच्छे होंगे। केतु जब कभी भी कुंडली के अष्टम भाव में बैठता है तो अचानक धन प्राप्ति के योग निर्मित करता है, लेकिन केतु शुभ ग्रहों के साथ बैठा हुआ होना चाहिए। किसी अशुभ ग्रह के साथ यदि बैठ जाए तो ये अचानक धन लॉस के योग भी निर्मित कर सकता है। मित्रों ध्यान रखें, राहु और केतु दोनों छाया ग्रह है और कोई भी ग्रह अपना मूल स्वभाव कभी नहीं छोड़ते। तो केतु का भी मूल स्वभाव है मन को भटकाना, मति को भ्रमित करना। परंतु यदि ये उच्च राशि का होकर यदि बैठ जाए या जिस ग्रह के साथ बैठा है वो ग्रह भी वहीं पर बैठ जाए, तब इसके परिणाम जीवन में अच्छे देखने को मिलते हैं।
आइए बात करते हैं केतु किन चीज़ों का कारक है। मित्रों ध्यान रखें, केतु मोक्ष का कारक माना गया है। नाना, परदादा, परदादी, अलगाव, चर्म रोग, इसके अलावा रहस्यमयी विद्या, कपट, अलगाव, इन चीज़ों का विशेष कारक है। यदि शुभ होकर केतु बैठा हुआ है तो इनसे संबंधित शुभ प्रभाव प्राप्त होते हैं और यदि अशुभ होकर बैठा है तो इनसे संबंधित बुरे प्रभाव प्राप्त होते हैं। मित्रों, केतु के विषय में पूर्व में कई वीडियो बनाए जा चुके हैं जिनमें विस्तार से केतु के बारे में चर्चा की गई है। आप उन वीडियो को भी अवश्य देखें। ध्यान रखें, केतु गुरु के समान फल देने वाला माना गया है, यानी केतु के तीन दृष्टियां होती हैं, जो गुरु को तीन दृष्टियां प्राप्त है उसी प्रकार केतु को भी तीन दृष्टियां दी गई हैं, पंचम दृष्टि, सप्तम दृष्टि और नवम दृष्टि। अगर कुंडली में मंगल ग्रह आपका अच्छा प्रभाव दे रहा है तो केतु भी लगभग सुप्रभाव ही देगा, और यदि मान लीजिए कुंडली में शनि ग्रह खराब है तो राहु भी अशुभ प्रभाव देता है। केतु ग्रह ध्यान रखें पीड़ित नहीं होना चाहिए। शनि की दृष्टि मान लीजिए कहीं से भी केतु पर पड़ जाए तो केतु ग्रह यहाँ पर अब पीड़ित हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में केतु के फिर निगेटिव प्रभाव देखने को मिल सकते हैं। आइए अब उपायों पर विचार कर लेते हैं। यदि आपकी कुंडली में केतु निगेटिव प्रभाव दे रहा है तब आप निम्न उपाय करके केतु को बलवान कर सकते हैं या उससे शुभ प्रभाव ले सकते हैं। केतु का वैदिक मंत्र अथवा केतु के बीज मंत्र का जप कर सकते हैं आप। इसके अलावा गुरु को बलवान करके भी केतु को बल दिया जा सकता है, या फिर भगवान गणेश की आराधना करने से, उनकी पूजा अर्चना करने से भी केतु को बल प्राप्त होता है। इसके अलावा केतु मान लीजिए शुभ भावों में बैठा हुआ है और आपको ये यकीन हो जाए कि कुंडली में केतु जो है वह आपका शुभ प्रभाव दे रहा है, तब आप केतु का रत्न लहसुनिया धारण करके भी उसके प्रभाव को बढ़ा सकते हैं। लेकिन रत्न धारण करने से पहले आप किसी अच्छे ज्योतिषी से कुंडली का विश्लेषण अवश्य करवा लें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। धन्यवाद।